ओम स्यंति हम सभी संसार में बड़े से बड़े मनुस्य हैं स्रस्टी के आदी मनुस्य पूरवज मनुस्य आत्माए तो हमें बहुत कम बॉलना चाहिए जो रोयल लोग होते हैं वो बहुत ज़ाद नहीं बॉलते हम भी बहुत रोयल हैं बॉल इस संसार में बड़े महत्पून होते हैं किसी के बॉल महवाक्य कहलाते हैं किसी के बॉल बहुत वर्दान बन जाते हैं किसी के बॉल सुखदाई हो जाते हैं तो किसी के बॉल दूसरों को जैसे की मूर्शित से सुच्जीत करने वाले बनते हैं सोच लें, हमारे बोल कैसे हैं, हम कैसे बोलते हैं, हम ऐसे तो नहीं बोलते कि किसी के जीवन में निराशा आ जाए, हम ऐसे तो नहीं बोलते कि दूसरों के दिल दुख जाए, कईयों के बोल सच मुझ बहुत कड़वे होते हैं, दुनिया में भी कई लोग ऐसे होते हैं, दू अपनी पतनी क्यों नहों उनके परिवार वालों के पीछे लगे रहते हैं, तुम्हारे ये भाई, तुम्हारे मावाप ऐसे हैं, वैसे हैं, कतु बोल कर अपने घर में, वातावण में कडवाट बरते रहते हैं, हमें याद रखना चाहिए, जैसे बोल हम दूसरों को वैसे ही कभी न कभी हमें भी सुनने पडेंगे, अब तो हम भगवान के बच्चे हैं, हम अपने कानों से भगवान की वानी सुनते हैं, इस मुख से भगवान का संदेश सब को देते हैं, तो जिस मुख से भगवान का संदेश देते हैं, उस मुख से हमें किसी की भी गलानी न अपना लें, कि हमारे मुख के बोल तुसरों को सुख देने वाले हों, उनके पूरसार्थ को आगे बढ़ाने वाले हों, उनके जीवन में नई राहें दिखाने वाले हों, हमारे बोल सब को हलका कर दें, भारी आत्माएं हमारे पास आएं, लेकिन हलकी होकर जाएं, तो बोल पर बहुत ध्यान देना है, हम संकल्प करें, आज से हम बहुत अच्छे बोल बोलेंगे, ताकि हमारे बोल सुनने के लिए लोग लाला इत रहें, ताकि हमारे बोल भी दूसरों के लिए महाबाद के बन जाएं, ताकि हमारे बोल टेप रिकॉर्ड करने वाले बन जाएं, ताक कुछ रहा हो और हमारे बोल सुनकर उसमें जीने का उमंग आ जाए ऐसे बोल हमारे हो इससे सभी लोग हमारे समी पाएंगे हमारे समी पाएंगे तो बाबा के समी पाएंगे बाबा के लिए उनमें प्यार बढ़ेगा और जिस जो अंतर मुखी होते हैं बाबा ने बहुत अच पचास बोल बोलने से काम चलना हो, वहां पांच बोल बोल कर काम चलाएं, जिनका लंबा समय ऐसा अंतरमुकता का भ्यास होता है, उन्हें वाकसिद्धी प्राप्त हो जाती है, बहुत बड़ी चीज है, कि जो कुछ हम बोले, वही सत्य हो जाए, वाकसिद्धी से कहते हैं, इ इतना ही नहीं, जिसे हम ज्ञान देंगे, उस पर भी सीधा तीर लगेगा, और वो बाबा के बन जाएंगे, तो विचार कर लें, हमारे बोल कैसे होने चाहिए, तो आज सारा दिन, एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस करेंगे, सवेरे स्याम बहुत अच्छा कर लें, हम सुक उनके संपून स्वरूप में खड़े हैं, उनके अंग-अंग से किरने फैल रही हैं, मस चेहरे के चार ओर लाइट का बहुत सुन्दर गोल्डन ताज है, होतो पर सुन्दर मुस्कान है, ऐसे बाबा खड़े हैं, और उनके सामने हम हैं, हमारी चमक, बाबा की चमक से बहु अपनी चमक को देखें, और फिर अभ्यास करेंगे, परमधाम से सिव बाबा की किरने हम पर पड़ने लगी, और हमारी चमक बढ़ने लगी, उपर से किरने लगा तार आ रही हैं, और हमारी चमक भी धीरे धीरे, बाबा जैसी हो गई, हम हो गए, बाप समान तो स्वामान र बेंगे, ओम शांती